बढ़ते हैं खबरों की ओर। बस्तर संभाग के बीजापुर जिले के थाना गंगालूर अंतर्गत मुतवंडी के जंगल में पुलिस नक्सली की मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ में दो डीआरजी के जवान घायल हुए हैं। वहीं नक्सलियों द्वारा क्रॉस फायरिंग में मुतवंडी गाँव की ही एक छह माह की नाबालिग बच्ची की भी मौत हो गई और साथ में उसकी माँ के हाथ में गोली लगी, जिसे उपचार हेतु अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक द्वारा अस्पताल पहुँचाया गया, लेकिन वहाँ पहुँचते ही उसकी भी मौत हो गई। मुठभेड़ में भैरमगढ़ एरिया कमेटी सचिव चंद्रन्ना और टीम के कुछ सदस्य के घायल होने की भी जानकारी मिली है। आसपास क्षेत्र में डीआरजी और सीआरपीएफ बल द्वारा की जा रही हेड सर्चिंग भी। वहीं मुठभेड़ के बाद नक्सलियों ने पर्चा जारी करके इसे फर्जी मुठभेड़ बताया है। इस पूरे घटनाचक्र के बारे में एएसपी वैभव ने क्या बताया, ये सुनते हैं।
आज दिनांक एक जनवरी 2024 को शाम के पाँच बजे जिला बीजापुर के थाना गंगालूर अंतर्गत मुतवेंडी के जंगलों में पुलिस और नक्सली के बीच में मुठभेड़ हुई थी। इस मुठभेड़ के दौरान दो डीआरजी के जवान जो है वो घायल हुए थे और नक्सलियों के क्रॉस फायरिंग में मुतवेंडी गाँव के एक नाबालिग बच्चे की मृत्यु होने की एवं उसके मां की गोली लगने से चोट आने की खबर जो है वो प्राप्त हुई है। पीड़ित परिवार की सहायता हेतु तत्काल से मौके पर अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बीजापुर एवं उनकी टीम जो है वो गई थी और पीड़ित पीड़ित जो महिला जो है उसे उपचार हेतु पुलिस द्वारा अस्पताल भेजा गया है। मुठभेड़ में भैरमगढ़ एरिया कमेटी सचिव चंद्रन्ना एवं उनकी टीम के कुछ सदस्यों के घायल होने की भी सूचना मिली जा रही है। आसपास के क्षेत्र में डीआरजी एवं सीआरपीएफ के बल द्वारा सर्चिंग ऑपरेशन किया जा रहा है।
हिट एंड रन कानून को नई बनी भारतीय न्याय संहिता के सेक्शन 104 में समाहित किया गया है। इसके अनुसार यदि गलत ड्राइविंग या फिर लापरवाही के चलते यदि किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है तो फिर वाहन चालक को अधिकतम सात वर्ष की सजा होगी और साथ में जुर्माना भी देना होगा। वहीं सेक्शन 104 ए में इसका जिक्र किया गया है। वहीं 104 बी में साफ लिखा गया है कि यदि कोई हादसा हो जाता है और गाड़ी से टक्कर के बाद ड्राइवर खुद मौके से या वाहन समेत भाग निकलता है तो उसे 10 वर्ष की सजा होगी। पहले कानून था कि हिट एंड रन मामले में आईपीसी की धारा दो लापरवाही से वाहन चलाना, 304 ए लापरवाही के कारण मौत और 338 यानी जान जोखिम में डालना के तहत केस दर्ज किए जाते थे। इसमें दो साल की सजा का प्रावधान था। अब संशोधन में यह कहा गया है कि हादसे के बाद वाहन चालक को पुलिस या मजिस्ट्रेट को जानकारी देनी होगी। यदि वह पीड़ित को मरता छोड़कर भाग जाता है तो 10 साल तक की कैद होगी और फाइन भी उसे देना पड़ेगा। हिट एंड रन मामले में केंद्र सरकार द्वारा परिवहन संबंधी बनाए गए नए कानून के विरोध में वाहन चालक सड़क पर उतर आए हैं। ट्रक, मिनी ट्रक और दूसरे वाहनों के ड्राइवर 1 जनवरी से स्टीयरिंग छोड़कर सड़क पर कूद पड़े हैं। कानून के विरोध में किए जा रहे इस हड़ताल का आज दूसरा दिन था और परिवहन संबंधित सारी वाहनें खड़ी होने से आम जनता के दैनिक मूलभूत सुविधाएँ जैसे पेट्रोल, सब्जी आदि रोजमर्रा का सामान की कमी और कीमत बढ़ने की आशंका को देखते हुए जनता भी भयभीत हो गई है और नगर के सभी पेट्रोल पंपों पर भीड़ और लाइनें देखने को मिल रही हैं। इस तरह अगर हड़ताल जारी रही तो सब्जियों की भी किल्लत होने की आशंका जताई जा रही है और रेट में वृद्धि हो चुकी है। BASTAR कमिश्नर श्याम धावड़े द्वारा विभागीय पदोन्नति समिति की अनुशंसा के आधार पर संभाग के विभिन्न जिलों में पदस्थ छह सहायक ग्रेड दो को सहायक अधीक्षक के रिक्त पदों पर पदोन्नत करते हुए अस्थायी रूप से आगामी आदेश पर्यंत तक नवीन पदस्थापना दे दी गई है, जिसके तहत श्रीमती सूर्यकांता राव जिला कार्यालय BASTAR को जिला कार्यालय BASTAR, एम एम जोशी जिला कार्यालय BASTAR को जिला कार्यालय बीजापुर, डीएस शांडिल्य जिला कार्यालय दंतेवाड़ा को कार्यालय आयुक्त BASTAR संभाग JAGDALPUR, वहीं श्रीमती आशा कुंजाम जिला कार्यालय कांकेर को जिला कार्यालय नारायणपुर, श्री शरद कुमार शर्मा जिला कार्यालय कांकेर को जिला कार्यालय कोंडागांव और तरुण कुमार अड़पवार जिला कार्यालय कांकेर को कार्यालय आयुक्त BASTAR संभाग JAGDALPUR में पदस्थ किया गया है। पदोन्नत कर्मचारियों को 15 जनवरी 2024 तक अपना कार्यभार ग्रहण करना अनिवार्य कर दिया गया है। कार्यभार ग्रहण नहीं करने की स्थिति में यह आदेश स्वतः ही निरस्त माना जाएगा। इस आदेश को तत्काल प्रभावशील होने को कहा गया है। JAGDALPUR के पूर्व विधायक रेखचंद जैन और शहर कांग्रेस अध्यक्ष सुशील मौर्य अपने सहयोगियों के साथ मंगलवार को नगर के माड़ीन चौक पहुंचे। वहां उन्हें केंद्र सरकार द्वारा लगाए गए भारतीय न्याय संहिता की धारा दो सौ उन्यासी को जन विरोधी और परिवहन व्यवसाय और आम लोगों के प्रतिकूल बताते चक्का जाम कर रहे वाहन चालकों मालिकों को अपना समर्थन दिया। गौरतलब है कि इस कानून के खिलाफ चालकों ने दो दिन से अपना मोर्चा खोल रखा है। सैकड़ों प्रभावितों को संबोधित करते इन्होंने जमकर नारेबाजी भी की। साथ ही कहा, इस कानून से चालकों को बेवजह परेशान करने की केंद्र सरकार की नीयत दिखती है। किसी भी वाहन को चलाने वाला कभी नहीं चाहता कि कोई दुर्घटना घटित हो। यदि आकस्मिक तौर पर ऐसा हो भी जाता है तो इसकी सजा उसे भुगतने का कानून बनाया गया है, जो पूरी तरह से गलत है। केंद्र की भाजपा सरकार को तत्काल राष्ट्रहित में इस कानून को वापस लेना चाहिए। इस दौरान श्री जैन के साथ शहर कांग्रेस अध्यक्ष सुशील मौर्य, वरिष्ठ कांग्रेस नेता परमजीत सिंह जसवाल, संतोष सिंह, महेश द्विवेदी, समाज सेवी निर्मल लोढ़ा आदि मौजूद थे। धरना के दौरान नहीं किसी से भीख मांगते, हम अपना अधिकार मांगते, काला कानून वापस लो, वापस लो जैसे नारे लगातार सुनाई दिए।
सालों से गाड़ियां चल रही है, दुर्घटना हो रही है, लेकिन नियम भी ऐसे बनाए गए थे, हेलो, हेलो। फाइन कर दिया जाता है, आपका जमानत हो जाता है, गाड़ी मुचलके में ले ली जाती है। से भीख मांगते नहीं, किसी से भीख मांगते नहीं, किसी से भीख मांगते।
हमें अपना अधिकार लेना होगा। तानाशाही बंद करो, तानाशाही बंद करो। राजा मोदी को सदमति दे भगवान, ईश्वर अल्लाह तेरा नाम, मोदी को सन्मति दे भगवान, ईश्वर अल्लाह तेरा नाम, मोदी को सन्मति दे भगवान, रघुपति राघव राजा राम।
BASTAR संभाग के जिला सुकमा में IG Sundarraj P, BASTAR range Kamlochan Kashyap, उप पुलिस महानिरीक्षक रेंज दंतेवाड़ा सुनील कुमार राय, उप महानिरीक्षक सीआरपीएफ रेंज कोंटा के मार्गदर्शन और एसपी किरण चौहान, पुलिस अधीक्षक जिला सुकमा जितेंद्र कुमार ओझा, कमांडेंट 208 वाहिनी कोबरा के निर्देशन में छत्तीसगढ़ शासन की छत्तीसगढ़ नक्सलवाद उन्मूलन नीति के तहत और सुकमा पुलिस द्वारा चलाए जा रहे पुनः नरकोम अभियान नई सुबह नई शुरुआत से प्रभावित होकर नक्सलियों के नक्सलियों की अमानवीय आधारहीन विचारधारा और उनके शोषण, अत्याचार और बाहरी नक्सलियों द्वारा भेदभाव करने तथा स्थानीय आदिवासियों पर होने वाली हिंसा से तंग आकर नक्सली संगठन में सक्रिय निर्मलगुड़ा आरपीसी मिलिशिया सदस्य कलमू जोगा, पिता स्वर्गीय सुकड़ा, उम्र लगभग उम्र लगभग 40 वर्ष, जाति मुरिया, निवासी पुट्टेपाड़, थाना किस्टाराम, जिला सुकमा एवं Nirmalguda RPC D A K M S सदस्य कलमू दुला पिता स्वर्गीय जोगा, उम्र लगभग 48 वर्ष, जाति मुरिया, निवासी पुटपाड़, थाना किस्टाराम, जिला सुकमा के द्वारा मंगलवार को नक्सल ऑपरेशन कार्यालय सुकमा में परमेश्वर पुलिस अनुविभागीय अधिकारी सुकमा और हेमंत प्लास सहायक कमांडेंट 208 वाहिनी कोबरा के समक्ष बिना हथियार के आत्मसमर्पण किया गया। आत्मसमर्पित नक्सलियों को शासन की छत्तीसगढ़ नक्सलवाद उन्मूलन नीति के तहत सहायता राशि और अन्य सुविधाएँ प्रदाय की जाएगी। कलेक्टर विजय दयाराम के ने राजस्व अधिकारियों की समीक्षा बैठक ली। बैठक में उन्होंने राजस्व के समय सीमा से बाहर वाले प्रकरणों को सभी अनुविभागीय दंडाधिकारी प्राथमिकता से निराकरण करने की बात कही। उन्होंने राजस्व कार्य के लिए जिले में उपलब्ध मानव संसाधनों का बेहतर उपयोग करने पर जोर देते हुए नए नायाब तहसीलदारों को विभिन्न शाखाओं के साथ-साथ मैदानी स्तर पर होने वाली प्रशासनिक गतिविधियों का भी प्रशिक्षण देने के निर्देश दिए। मंगलवार को जिला कार्यालय की प्रेरणा हॉल में आयोजित समीक्षा बैठक में राजस्व प्रकरण के दर्ज, निराकरण एवं लंबित की स्थिति का जायजा लेकर अधिकारियों को अपने स्तर पर लंबित प्रकरणों का निराकरण करने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि राज्य स्तर पर राजस्व अधिकारियों की समीक्षा बैठक होने से पूर्व सभी राजस्व के प्रकरणों का निराकरण किया जाए।
शासकीय लेखा प्रशिक्षण शाला बस्तर संभाग Jagdalpur द्वारा एक मार्च से शुरू होने वाले लेखा प्रशिक्षण सत्र के लिए 30 जनवरी 2024 तक लिपिक वर्गीय कर्मचारियों से आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। लेखा प्रशिक्षण का सत्र 1 मार्च 2024 से शुरू होगा। इस लेखा प्रशिक्षण सत्र की अवधि 1 मार्च 2024 से 30 जून 2024 तक यानी कि चार महीने की होगी। प्राचार्य शासकीय लेखा प्रशिक्षण शाला बस्तर संभाग Jagdalpur से मिली जानकारी के अनुसार संस्था में प्रशिक्षण क्षमता संभाग के सभी सात जिलों के लिए प्रति सत्र केवल 50 सीट निर्धारित है। प्रशिक्षण हेतु लिपिक वर्गीय कर्मचारियों का नियमित सेवाकाल तीन वर्ष पूर्ण होना अनिवार्य है। यह सेवाकाल निरंतर एवं तृतीय श्रेणी लिपिकीय पद पर नियमित सेवाकाल होना चाहिए। कर्मचारी की परिवीक्षा अवधि समाप्त हो चुकी हो एवं तीन वेतन वृद्धियां नियमित रूप से प्राप्त होना चाहिए। शासकीय लेखा प्रशिक्षण शाला में लेखा प्रशिक्षण के लिए आवेदन पत्र की अंतिम तिथि 30 जनवरी 2024 शाम साढ़े पाँच बजे तक विशेष वाहक या स्पीड पोस्ट द्वारा स्वीकृत किए जाएंगे। अवैध रूप से मादक पदार्थ गांजा विक्रय करने वाली महिला आरोपी पर बस्तर पुलिस ने कार्रवाई की है। मामला थाना बोधघाट क्षेत्र का है। आरोपी के पास से दो किलोग्राम मादक पदार्थ जब्त किए गए हैं, जिसकी कीमत बीस हजार रुपये आंकी गई है। आरोपी के विरुद्ध एनडीपीएस एक्ट के अंतर्गत की गई कार्रवाई। वहीं अवैध रूप से नशीली दवाई का विक्रय करने वाले आरोपी पर भी बस्तर पुलिस ने कार्रवाई की है। यह मामला भी बोधघाट पुलिस थाना के क्षेत्र अंतर्गत है। नशीली दवाई 100 एमएल की 100 नग बोतल पुलिस ने जब्त की है, जिसकी कीमत लगभग ग्यारह हजार अस्सी रुपये आंकी गई है। वहीं आरोपी के पास से नकदी रकम तेईस हजार चार सौ रुपये भी बरामद किए गए हैं। आरोपी के विरुद्ध एनडीपीएस एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। आरोपी का नाम प्रवीण ईसर है, जो दंतेश्वरी वार्ड, गिदम रोड, गडरा गली, Jagdalpur का निवासी है।